Hello and Welcome Friends आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है और Microsoft Excel में खास क्या है क्या सिखेंगे यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर decimal format में लिखा हुआ है कोई number, ठीक हैं? एक, दो, तीन, चार, यह चार number लिखे हुए हैं अब हीनको हम एक shortcut की की मदद से time format में convert करेंगे कैसे होगा यह सबसे पहले तो इसको selection में ले लीजी और एक shortcut की आपको प्रेस करनी है control, shift और आपको प्रेस करना add the rate वाला button तो जैसे ही प्रेस करेंगे तो यह दिखिए यह time format में convert हो चुका है वहाँ उमीद करता हूँ कि यह video आपको अच्छी लगेगी thank you for watching this video